बजरी खनन को लेकर सुप्रीम कोर्ट की रोग के असर की असलियत अगर देखनी हो तो राजिस्थान के भीलवाडा जिला मुख्यालिवे उसके आसपास इस द्रश्य को आसानी से देखा जा सकता है जिले में केवल कोटडी शेत्र में बनास नदी वे कोठारी नदी से बजरी खनन की अनुमती हडे की मांडलगर तहसील शेत्र सीमा में धढलले से बजरी का अवैद खनन हो रहा है जिला पृष्यासन वे खनिज विभार चुप्पी साधे है कागजों में केवल कोटडी की अनुमती असल में समूचे बनास नदी से दिन रात बजरी खनन हो रहा है अवैद खनन की शिकायतों के बावजूद आरोपियों पर काज़वाई नहीं होने से पुर्शासन की कारिफिंडाली पर सवाल उठने लगे हैं बनास बचाव समीती के कारिकरताओं ने बताये कि जब जिम्मेदार ही बे परवा हो जाये तो जनता अपनी समस्या की से सुनाएगी गड़े हो गड़े हो गड़ी है ऐसे में जिम्मेदार जल सनसाधन विभाग भीलवाडा की अधिकारी भी अपनी आँखे मूंद कर बेटे हुए हैं जिससे निरंतर नदी के सुंदर्य करन विगणने के साथ बनास नदी का बहाव शेत्र में भी लगतार अवैद खनन से प्रभावित हो रहा है। जिससे नदी का पानी निरंतर प्रभावित हो रहा है। जिससे नदी का बहावित हो रहा है। जिससे नदी के अंदर पहुँचकर जैसे भी लन्ती के माधियम से बजरी का अवेद खनन कर रहे हैं। जिससे नदी में 8 से 10 वे 11 फिट के खड़े हो चुके हैं। जिससे नदी के अंदर प्रभावित हो रहा है। जिससे नदी के बधा कर दिससे के अंदर से 40 अंदर प्रहित हो रहेद है। जिससे नद्से नदiegen yeah यहँचकर देजससे के अंदर आध कर द éénताम्